नेक्स्ट टॉपिक है गॉसेस लॉ। देखो गॉस नाम का एक साइंटिस्ट था जिसने एक लॉ बनाया, उसने बोला कि अगर कोई भी क्लोज सरफेस है, कैसी सरफेस है? क्लोज सरफेस, कोई भी क्लोज सरफेस हो, जैसे ये कोई मैं एक क्लोज सरफेस यहाँ पे एज्यूम करूंगा, मान लो कि ये कोई क्लोज सरफेस है और इसके अंदर हमने कुछ चार्ज रखा हुआ है, मान लो क्यू चार्ज रखा हुआ है, है ना, ये कोई क्लोज सरफेस है, क्लोज मतलब चारों तरफ से बंद होनी चाहिए। तो गॉस लॉ के अकॉर्डिंग इस क्लोज सरफेस से जो इलेक्ट्रिक फ्लक्स पास होगा, तो ये चार्ज अंदर रखा है तो ये क्या करेगा, इलेक्ट्रिक field प्रोड्यूस करेगा, तो इस क्लोज सरफेस से कुछ इलेक्ट्रिक फ्लक्स पास होगा। तो गॉस लॉ के अकॉर्डिंग वो जो इलेक्ट्रिक फ्लक्स इस क्लोज सरफेस से पास होगा वो हमेशा क्लोज सरफेस के अंदर चार्ज और अपसाइलन नोट के रेशियो के बराबर होगा। किसके रेशियो के बराबर होगा? चार्ज और अपसाइलन नोट के रेशियो के बराबर होगा। Charge divided by epsilon naught. कौन? टोटल इलेक्ट्रिक फ्लक्स जो इस क्लोज सरफेस से पास होगा। कोई भी इरेगुलर शेप का ऑब्जेक्ट हो, उससे जो टोटल फ्लक्स पास होता है उसके लिए हम कौन सा फॉर्मूला यूज करते हैं? इंटीग्रेशन ई डॉट डी एस। इस फॉर्मूले को यूज करके आप किसी भी इरेगुलर शेप के ऑब्जेक्ट से पास होने वाला टोटल फ्लक्स कैलकुलेट कर सकते हो। और वो टोटल फ्लक्स कितना होना चाहिए, अगर वो क्लोज सरफेस है तो, तो वो होना चाहिए क्यू बाई एप्सिलॉन नॉट के बराबर। किसने दिया ये लो? गॉस ने दिया। तो गॉस लॉ के अकॉर्डिंग किसी भी क्लोज सरफेस से पास होने वाला, याद रखना है मैं बार बार एक चीज पे फोकस कर रहा हूँ, क्लोज सरफेस, कौन सी सरफेस? क्लोज्ड सरफेस, ये होनी होनी चाहिए, ये कंडीशन है। तो ये एक क्लोज सरफेस है और इस क्लोज सरफेस से पास होने वाला जो टोटल इलेक्ट्रिक फ्लक्स होगा वो हमेशा किसके बराबर होगा? क्लोज सरफेस के अंदर चार्ज, टोटल चार्ज कितना है divided by epsilon naught. Epsilon naught तो आप जानती हो क्या होता है, electrical permittivity of free space. और क्यू का मतलब क्या है यहाँ पे? Total charge within the close surface. Total charge का मतलब है इसके अंदर एक या एक से ज्यादा चार्ज भी हो सकते हैं, तो सबको मिला के कितना है उसके अकॉर्डिंग देखना है। और अगर टोटल चार्ज इसके अंदर पॉजिटिव है तो इलेक्ट्रिक फ्लक्स पॉजिटिव रहेगा, है ना। और अगर total charge within the close surface negative है, टोटल मिला के सारा का सारा चार्ज क्या बन रहा है, नेगेटिव, तो उस कंडीशन में यहाँ पे माइनस का सिंबल लगेगा, तो टोटल इलेक्ट्रिक फ्लक्स क्या माना जाएगा, नेगेटिव माना जाएगा। याद रखना है कि अगर क्लोज सरफेस के अंदर टोटल चार्ज पॉजिटिव है तो टोटल इलेक्ट्रिक फ्लक्स क्या होगा, पॉजिटिव। अगर क्लोज सरफेस के अंदर टोटल चार्ज नेगेटिव है तो क्लोज सरफेस से पास होने वाला टोटल इलेक्ट्रिक फ्लक्स क्या माना जाएगा, नेगेटिव मानना है। ठीक है, क्लियर एकदम। अब ये जो गॉस लॉ है इसमें हमने देखा कि हमने लिखा है integration E dot D S equals to Q by epsilon naught, मतलब क्लोज सरफेस से पास होने वाला इलेक्ट्रिक फ्लक्स होना चाहिए क्यू बाई एप्सिलॉन नॉट के बराबर। अब ये गॉस को पता कैसे चला, उसने कोई कैलकुलेशन करी होगी, तो इसका प्रूफ देखेंगे अब हम लोग। क्या देखना है अब हमको, प्रूफ। तो प्रूफ ऑफ गॉसेज लॉ देखेंगे। तो गॉसेज लॉ को प्रूव करने के लिए मैंने यहाँ पे क्लोज सरफेस कंसिडर कर ली।
ये क्या एक स्फेयर है, है ना, एक स्फेयर एज्यूम कर लिया, आर रेडियस का एक स्फेयर हमने एज्यूम किया है। ये जो स्फेयर है इसके सेंटर पे हम एक चार्ज रख देते हैं, प्लस क्यू चार्ज। हमने सेंटर पे क्या रख दिया, पॉजिटिव चार्ज रख दिया। अब ये जो पॉजिटिव चार्ज है ये क्या करेगा, चारों तरफ इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा। भाई पॉजिटिव चार्ज क्या करेगा, चारों तरफ इस तरीके से इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा जो इस क्लोज सरफेस से बाहर निकलेगा। अब हमको ये कैलकुलेट करना है कि इस क्लोज सरफेस से टोटल कितना इलेक्ट्रिक फ्लक्स पास होगा। अगर वो क्यू बाई एप्सिलॉन नॉट के बराबर आ गया तो इसका मतलब Gauss's Law सही है, ये इसका प्रूफ हो जाएगा एक तरह से। तो हमको इस क्लोज सरफेस से पास होने वाला टोटल फ्लक्स कैलकुलेट करना है। तो मैं फॉर्मूला लिख देता हूँ क्लोज सरफेस के लिए जो हम यूज करते हैं टोटल फ्लक्स के लिए, इंटीग्रेशन ई डॉट डी एस, ये वाला फॉर्मूला हम यूज करेंगे। किसका फॉर्मूला है ये? ये किसी भी क्लोज सरफेस से पास होने वाले टोटल इलेक्ट्रिक फ्लक्स को कैलकुलेट करने का फॉर्मूला है। देखो यहाँ पे डॉट आ रहा है, डॉट का मतलब यहाँ पे डॉट प्रोडक्ट करना है आपको इन दोनों वेक्टर्स का। तो जब भी आप डॉट को हटाओगे तो क्या आएगा, कॉस थीटा, है ना। तो थीटा की वैल्यू हमको पता होनी चाहिए, थीटा किसके बीच का एंगल होगा, तो जिन दो वेक्टर्स का डॉट प्रोडक्ट किया जा रहा है उनके बीच का एंगल होगा थीटा। जैसे यहाँ पे देखो ई और डी एस, इनके बीच का एंगल होगा थीटा, जब इसको ओपन करोगे तो। तो थीटा भी हम देख लेते हैं यहाँ पे थीटा कितना होगा। तो सबसे पहले तो ये बताओ कि अगर मैं इस क्लोज सरफेस के ऊपर ये कोई पॉइंट एज्यूम कर लूँ और इस पॉइंट के अराउंड एक छोटा सा एरिया एलिमेंट ले लूँ, ये एक छोटा सा एरिया हमने कंसिडर किया है और इसका नाम रख दिया डी एस, तो इसकी डायरेक्शन क्या होगी, एरिया वेक्टर की डायरेक्शन क्या होती है हमेशा, सरफेस के परपेंडिकुलर आउटवर्ड। तो इस सरफेस के परपेंडिकुलर आउटवर्ड डायरेक्शन में ऐसे आपको इस डीएस वेक्टर की यानी कि एरिया एलिमेंट की डायरेक्शन कंसिडर करनी है, ठीक है। अच्छा, इलेक्ट्रिक फील्ड कौन सी डायरेक्शन में है, तो इस पॉइंट के ऊपर इलेक्ट्रिक फील्ड भी देखो आउटवर्ड डायरेक्शन में है, तो दोनों की डायरेक्शन क्या हो गई, सेम हो गई। इलेक्ट्रिक फील्ड और एरिया वेक्टर अगर सेम डायरेक्शन में है तो इनके बीच का एंगल कितना हो गया, जीरो डिग्री हो गया। अच्छा, अगर ये एरिया यहाँ पे एज्यूम नहीं करके अगर मैं सपोज करो मैं यहाँ पे एज्यूम कर लेता, सपोज करो एक बार ये डीएस एरिया मैं यहाँ पे एज्यूम कर लेता, एक स्मॉल एरिया एलिमेंट यहाँ पे एज्यूम किया जाता, तो यहाँ पे एरिया वेक्टर की डायरेक्शन क्या होती, अगेन सरफेस के परपेंडिकुलर आउटवर्ड, और यहाँ पे जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो भी देखो इसी डायरेक्शन में, इसका मतलब दोनों के डायरेक्शन सेम है, तो यहाँ पे भी थीटा क्या होगा, जीरो डिग्री होगा। तो एक चीज आपको यहाँ पे समझ में आ गई होगी कि पूरी की पूरी सरफेस के लिए हर जगह पे जो एरिया वेक्टर और इलेक्ट्रिक फील्ड है उनके बीच का एंगल क्या होगा, जीरो डिग्री होगा। समझ में आया? तो अब आप इसको ओपन कर सकते हो। यहाँ पे इसको ओपन करोगे तो क्या लिखोगे, E D S cos zero degree. अच्छा, ई का मतलब क्या है? Electric field. ये जो चार्ज है इससे आर दूरी पे ये पॉइंट हमने एज्यूम किया था, तो यहाँ पे जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा ई, उसको हम लिख सकते हैं E equals to K Q divided by R square, K Q by R square. K का मतलब क्या होता है? One upon four pi epsilon naught Q by R square. ये क्या आ गया अपने पास में? इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू आ गई। ये उठा के इसमें पुट कर दो तो ये क्या बन जाएगा? इंटीग्रेशन के यानी one upon four pi epsilon naught Q by R square into D S, cos zero कितना होता है? वन, तो ये आ गया। ठीक है, अब इसको सॉल्व करेंगे। देखो जो कॉन्स्टेंट्स हैं उनको अलग कर लो, जैसे one upon four pi epsilon naught, क्या ये कांस्टेंट है? हाँ जी कांस्टेंट होता है ये। ठीक है, क्यू यानी चार्ज, तो ये चार्ज की वैल्यू क्यू है यहाँ पे, और क्यू यहाँ पे चेंज नहीं हो रहा टाइम के साथ में, इसका मतलब क्यू भी यहाँ पे कांस्टेंट है। आर भी कांस्टेंट है क्या? आर भी यहाँ पे कांस्टेंट है, तो मैं लिख देता हूँ अपॉन में आर स्क्वायर, मतलब जो रेडियस ऑफ द स्फीयर है वो कांस्टेंट है यहाँ पे। भाई यहाँ पे आर क्या है? आर भी कांस्टेंट है, इसलिए आर स्क्वायर को अपन ने एज इट इज इंटीग्रेशन से बाहर लिख दिया। अंदर क्या बचा? सिर्फ डी एस बचेगा। और इंटीग्रेशन ऑफ डी एस क्या होता है याद करो, इंटीग्रेशन ऑफ डी एस का मतलब है, बोलो क्या होगा ये? इंटीग्रेशन ऑफ डी एस का मतलब है ये जो छोटे छोटे एरिया एलिमेंट आपने सरफेस पे लिए हैं इन सब का टोटल, और total surface area of the sphere क्या होता है याद करो, फोर पाई आर स्क्वायर होता है। तो ये देखो फोर पाई ये रहा, आर स्क्वायर ये रहा, फोर पाई आर स्क्वायर इसको कैंसिल कर देगा ये, है ना। तो क्या बचेगा? ऊपर तो क्यू बचेगा और नीचे एप्सिलॉन नॉट। और यही होता है गॉसेज लॉ। गॉसेज लॉ ये तो था कि टोटल इलेक्ट्रिक फ्लक्स अगर आप कैलकुलेट करोगे किसी भी क्लोज सरफेस से पास होने वाला, तो वो हमेशा किसके बराबर आएगा? क्यू बाई एप्सिलॉन नॉट के बराबर आएगा। इसी का नाम क्या रखा हमने? गॉसेज लॉ। मतलब ये गॉस लॉ का एक तरह से प्रूफ हो गया। देख लो इसमें अगर कोई डाउट हो तो, आसान सा प्रूफ है। एक क्लोज सरफेस हमने एज्यूम करी है स्फेरिकल। अच्छा, क्लोज सरफेस आप कोई भी शेप की ले सकते हो, उस पर कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे स्फेरिकल क्लोज सरफेस इसलिए ली जा रही है ताकि कैलकुलेशन ईजी हो, इसलिए हमने क्लोज सरफेस को कैसा लिया है? स्फेरिकल लिया है। आया समझ में? क्लियर एकदम? तो इसके बाद में है important facts about Gauss's law. अब जब भी आप गॉसेज लॉ को अप्लाई करोगे तो उसके लिए कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको ध्यान रखने हैं। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट बता रहा हूँ जो गॉसेज लॉ को अप्लाई करते टाइम पे आपको ध्यान रखने हैं, है ना। क्या क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट है? पहली बात, जब भी आप गॉसेज लॉ को अप्लाई करोगे तो आप क्लोज सरफेस कोई भी शेप की ले सकते हो। जैसे मान लो ये कोई क्यू चार्ज है, है ना, इस पॉइंट के ऊपर क्यू चार्ज रखा हुआ है, तो इसके चारों तरफ आप स्फेयर एज्यूम कर सकते हो, आप एक क्यूब एज्यूम कर सकते हो, है ना। आप इसके चारों तरफ कोई इरेगुलर शेप की क्लोज सरफेस एज्यूम कर सकते हो। हर एक केस में कोई भी क्लोज सरफेस ले लो, हर एक केस में उस क्लोज सरफेस से पास होने वाला इलेक्ट्रिक फ्लक्स कितना होगा, क्यू बाई एप्सिलॉन नॉट के बराबर ही आएगा। क्योंकि गॉसेज लॉ का जो प्रूफ हमने देखा था अभी, उसमें हमने देखा कि जब हमने स्फेरिकल क्लोज सरफेस ली और उससे पास होने वाला टोटल इलेक्ट्रिक फ्लक्स कैलकुलेट किया तो आंसर क्या निकल के आया, क्यू बाई एप्सिलॉन नॉट। उसमें कहीं ये नहीं आ रहा था कि हमने आर रेडियस का स्फेयर लिया था, भी आंसर जो निकल के आया वो क्या आया, क्यू बाई एप्सिलॉन नॉट, उसमें आर वाली कोई टर्म ही नहीं आ रही है। तो हम कोई भी टाइप की सरफेस ले सकते हैं, स्फेरिकल, क्यूबिकल या सिलेंड्रिकल या कोई भी इरेगुलर शेप का ऑब्जेक्ट, कैसी भी सरफेस ले लो, कोई दिक्कत नहीं है। तो किसी भी टाइप की सरफेस ली जा सकती है, any surface, any closed surface हम कंसिडर कर सकते हैं। ठीक है, पहली बात समझ में आ गई। दूसरा पॉइंट, जब भी आप गॉसेज लॉ को अप्लाई करोगे, है ना, जब भी आप गॉसेज लॉ को अप्लाई करोगे तो जो क्लोज सरफेस है उसके अंदर टोटल चार्ज कितना है वो आपको देखना है। मान लो इसके अंदर एक से ज़्यादा चार्जेज हैं, एक तो है प्लस क्यू चार्ज, एक है माइनस टू क्यू चार्ज, एक है प्लस थ्री क्यू चार्ज, एक है फोर क्यू चार्ज। ठीक है, ये कुछ चार्जेस हमने क्लोज सरफेस के अंदर और बाहर एज्यूम कर लिए। तो अगर आपको गॉसेज लॉ अप्लाई करना है तो आपको कौन से वाले चार्जेस को कंसिडर करना है, सिर्फ अंदर वाले। ये जो बाहर फोर कूलॉम चार्ज है, फोर क्यू चार्ज है मतलब, इसको हमको कंसिडर नहीं करना है। तो total charge within the close surface कितना होगा, तो इन सबका टोटल कर लो with symbol, Q minus two Q plus three Q, मतलब इन दोनों को ऐड करोगे तो फोर क्यू आ गया, टू क्यू माइनस करो तो टू क्यू बचेगा फाइनली। तो आंसर क्या होगा, तो इससे पास होने वाला टोटल फ्लक्स होगा two Q upon epsilon naught, ये इसका आंसर होगा। आया समझ में? बाहर वाले चार्ज को कंसिडर करना है क्या? नहीं, बाहर चाहे कोई भी चार्ज हो उसको कंसिडर नहीं करना है। तो दो बातें समझ में आई इससे कि एक तो क्लोज सरफेस के अंदर चार्ज कैसे भी डिस्ट्रीब्यूटेड हो सकता है, कहीं पे ज़्यादा कहीं पे कम, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, बस आपको क्लोज सरफेस के अंदर टोटल चार्ज कितना है वो कंसिडर करना है, है ना। दूसरी बात कि बाहर जो चार्ज छूट जाएगा उससे हमको मतलब नहीं है, वो कितना भी हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, है ना। टोटल जो इलेक्ट्रिक फ्लक्स है वो हमेशा क्लोज सरफेस के अंदर जो चार्ज है उसके ऊपर डिपेंड करेगा। ठीक है, अगला जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है इसके ऊपर क्वेश्चंस भी आते हैं। देखो कि सपोज करो कोई सिमेट्रिकल सरफेस है, सिमेट्रिकल क्लोज सरफेस है, जैसे मान लो कि ये क्यूब है सपोज करो, तो ये जो क्यूब है अगर मैं इसके सेंटर पे कोई क्यू चार्ज एज्यूम कर लूँ, क्या एज्यूम कर लूँ, सेंटर पे हमने क्यू चार्ज एज्यूम कर लिया। अब अगर मैं आपको पूछूँ कि बताओ इस क्यूब के किसी एक फेस से पास होने वाला इलेक्ट्रिक फ्लक्स कितना होगा, भी एक क्यूब क्या है, एक क्लोज सरफेस है, क्लोज सरफेस से टोटल जो इलेक्ट्रिक फ्लक्स पास होगा वो तो होगा क्यू बाई एप्सिलॉन नॉट के बराबर। लेकिन मैं आपको टोटल इलेक्ट्रिक फ्लक्स नहीं पूछ रहा, मैं आपको क्या पूछ रहा हूँ, इसके किसी एक फेस से, मान लो ये वाला फेस ले लो, इसके इस वाले फेस से टोटल कितना इलेक्ट्रिक फ्लक्स पास होगा ये कैलकुलेट करके बताओ। क्या करना है इसके लिए, तो इसमें आपको देखना है कि इसमें कितने सिमेट्रिकल फेस हैं, टोटल कितने सिमेट्रिकल फेस हैं इसके अंदर देख के बताओ। टोटल कितने हैं, छः, भाई छः सरफेस है, तो छह सरफेस से टोटल इतना फ्लक्स पास हुआ, तो एक सरफेस से कितना पास होगा, तो फाइव वन बोल देते हैं, तो one by six times of Q by epsilon naught. समझ में आया? तो कोई भी क्लोज सरफेस हो, अगर उसमें एन सिमेट्रिकल फेसेज है, एन कोई भी नंबर हो सकता है, एन सिमेट्रिकल फेसेज है, तो उस क्लोज सरफेस के किसी एक फेस से पास होने वाला जो इलेक्ट्रिक फ्लक्स होगा वो कितना होगा, one by N times of Q by epsilon naught. जैसे छह फेस है तो वन बाई सिक्स कर दिया, कोई दस फेस होते तो वन बाई टेन कर देते, जितना भी होगा one by N times of Q by epsilon naught करना है। आया समझ में ये? ठीक है, देखो पहला क्वेश्चन क्या है, in the given figure find the electric flux due to the charge two Q minus Q and three Q through the surface S. ये कोई सरफेस एस है, इससे टोटल इलेक्ट्रिक फ्लक्स कितना पास हो रहा है ये आपको कैलकुलेट करके बताना है। इसको तो बिना पेन चलाए भी कर सकते हो, सीधा सा ही आंसर है इसका। हमको क्या करना होता है, जो क्लोज सरफेस है उसके अंदर कितना चार्ज है उसको कंसिडर करना होता है। क्लोज सरफेस के अंदर कौन कौन से चार्ज हैं, टू क्यू और माइनस क्यू। तो क्लोज सरफेस के अंदर जो टोटल चार्ज होगा, क्यू इन बोल रहा हूं उसको, वो होगा plus two Q minus Q, यानी कि प्लस क्यू है ना, प्लस क्यू बचेगा। तो अपन, अपन को जो टोटल इलेक्ट्रिक फ्लक्स पूछा जा रहा है वो टोटल इलेक्ट्रिक फ्लक्स बराबर होगा Q in upon epsilon naught के बराबर, और क्यू इन कितना लेना है, क्यू के बराबर लेना है। क्या इस वाले चार्ज को कंसिडर करना है? नहीं। ये लो देखो cbse 2010 और 16 दो बार आया हुआ क्वेश्चन है, कितना आसान क्वेश्चन है, कर सकते हैं ऐसे। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the electric flux through a cube of side 1 centimetre which encloses an electric dipole. ये बोल रहा है कि एक क्यूब है और उस क्यूब से टोटल इलेक्ट्रिक फ्लक्स कितना पास होगा अगर उस क्यूब के अंदर हमने एक इलेक्ट्रिक डायपोल को रखा हुआ है। ये मान लेते हैं एक क्यूब है, ठीक है, ये क्या चीज़ है, एक क्यूब है, और इस क्यूब के अंदर हमने एक इलेक्ट्रिक डायपोल को रखा हुआ है। मान लो कि ये कोई इलेक्ट्रिक डायपोल है, ये इसका नेगेटिव चार्ज है, ये इसका पॉजिटिव चार्ज है। हमको पूछा जा रहा है कि इलेक्ट्रिक डायपोल को जो हमने क्यूब के अंदर रखा तो बताओ इससे टोटल इलेक्ट्रिक फ्लक्स कितना पास होगा, बता सकते हो? अब एक चीज बताओ, हमको जब भी क्लोज सरफेस मिल जाए और इलेक्ट्रिक फ्लक्स पूछा जाए तो हम कौन सा लॉ अप्लाई करेंगे, गॉसेज लॉ, है ना। अगर क्लोज सरफेस नहीं हो तब तो हमारे पास सिंपल वाला फॉर्मूला है, integration of E dot D S या ई डॉट ए वाला फॉर्मूला जो ई ए कॉस थीटा बनता है ना, वो वाला फॉर्मूला यूज कर सकते हो। लेकिन अगर क्लोज सरफेस हो तो हमेशा गॉसेज लॉ अप्लाई करने की कोशिश करनी है।
जब भी आप गॉसेज लॉ अप्लाई करते हो तो गॉसेज लॉ के according the total electric flux passing through any close surface it should be equals to Q in upon epsilon naught. अब देख के बताओ क्यू इन कितना है। क्यू इन मतलब क्या होता है? Total charge. Total charge dipole का कितना होगा? Zero. Zero upon epsilon naught क्या आएगा? जीरो। इसका मतलब इस क्लोज सरफेस से यानी कि क्यूब से जो टोटल इलेक्ट्रिक फ्लक्स पास होगा वो कितना होगा? जीरो के बराबर होगा। ठीक है, cbse 2015 में आया हुआ क्वेश्चन है, देखो कितना आसान। ठीक है, इसके बाद में देखो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसमें आपको बोला जा रहा है two charges of magnitude minus two Q and plus Q are located at points a comma zero and four a comma zero respectively. What is the electric flux due to this charge through the sphere of radius 3a with its center at the origin? आपको बोला जा रहा है कि एक स्फेयर है जिसका सेंटर ओरिजिन पे है और, अ, उसकी रेडियस कितनी है, थ्री ए के बराबर है, तो उससे कितना इलेक्ट्रिक फ्लक्स पास होगा। जबकि सिस्टम में आपको दो चार्जेस गिवन है, एक तो माइनस टू क्यू, ये वाला जो चार्ज है ये क्या है माइनस टू क्यू, और ये वाला चार्ज क्या है प्लस क्यू, और ये कहाँ पे रखे हुए हैं, तो पहला चार्ज हमने रखा है ए कोमा जीरो पे और दूसरा वाला चार्ज कहाँ रखा है फोर ए कोमा जीरो पे, है ना, एक्स एक्सिस के ऊपर रखे हुए हैं। ये कौन सी एक्सिस है, एक्स एक्सिस, ये कौन सी एक्सिस है, वाई एक्सिस। ठीक है, तो एक्स एक्सिस के ऊपर दोनों चार्जेस रखे हुए हैं। पहले तो ये बताओ कि जो थ्री ए वाला पॉइंट होगा इस एक्स एक्सिस के ऊपर वो कहाँ होगा, तो ए और फोर ए इनके बीच में कहीं पे यहाँ से होगा, जैसे ए टू ए फिर थ्री ए आएगा ना, यहाँ पे कहीं पे थ्री ए वाला पॉइंट होगा। ठीक है, हमको थ्री ए रेडियस का एक स्फेयर एज्यूम करना है पहले तो, जिसका सेंटर कहाँ पे होना चाहिए, ओरिजिन पे होना चाहिए। ये ओरिजिन है, तो एक काम करो, इसको रेडियस मानते हुए, इसको क्या मानते हुए, रेडियस आर मानते हुए आप क्या करो, एक स्फेयर ड्रॉ करो। ये देखो ऐसे क्या करेंगे, एक स्फेयर ड्रॉ कर देंगे। आया समझ में? अब आप बताओ कि इस स्फेयर से कितना इलेक्ट्रिक फ्लक्स पास होगा, तो इसके अंदर कौन सा चार्ज आ गया, माइनस टू क्यू। क्या ये वाला चार्ज इसके अंदर है? नहीं, तो आपको सिर्फ कौन सा चार्ज कंसिडर करना है, माइनस टू क्यू। तो बताओ टोटल इलेक्ट्रिक फ्लक्स कितना होगा, तो total electric flux equals to Q in upon epsilon naught. Q in आपको कितना लेना है, माइनस टू क्यू, तो आंसर क्या होगा, minus two Q upon epsilon naught. Negative symbol है तो लगाना है आपको, है ना। नेगेटिव चार्ज का जो इलेक्ट्रिक फ्लक्स है वो नेगेटिव होता है, पॉजिटिव चार्ज का इलेक्ट्रिक फ्लक्स पॉजिटिव होता है। तो ये आपका आंसर हो गया। देखो ये cbse 2013 का क्वेश्चन है। तो आगे बढ़ते हैं। देखो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो ये है, a charge Q microcoulomb is placed at the centre of a cube, what would be the flux through one face. मतलब ये क्यूब है और उसके अंदर क्यू माइक्रोकुलाम चार्ज रखा हुआ है, है ना, तो इससे कितना इलेक्ट्रिक फ्लक्स पास होगा ये आपको पूछा जा रहा है। कैसे कैलकुलेट करोगे?
तो इलेक्ट्रिक फ्लक्स का formula again phi equals to Q by epsilon naught. ये वाला फॉर्मूला कब लगाना है? अच्छा, ये क्यू कौन सा होता है? जो क्लोज सरफेस के अंदर होता है। यहाँ पे क्लोज सरफेस के अंदर टोटल चार्ज कितना है? क्यू माइक्रोकुलाम। तो जो टोटल इलेक्ट्रिक फ्लक्स पास होगा, टोटल जो फ्लक्स पास होगा इस क्लोज सरफेस से, उसको हम लिखेंगे क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट। लेकिन ये जो क्यू है ये माइक्रोकुलाम में दे रखा है, तो इसको आप इंटू टेन की पावर माइनस सिक्स करके कुलाम में कन्वर्ट कर लो, माइक्रो को हटा देंगे। तो ये तो आ गया टोटल फ्लक्स, लेकिन टोटल नहीं पूछा जा रहा, आपको पूछ रहा है इसके किसी एक फेस से कितना इलेक्ट्रिक फ्लक्स पास होगा। तो flux passing through one face, ठीक है, वन फेस से कितना इलेक्ट्रिक फ्लक्स पास होगा, तो वो होगा कितने फेस है इसमें टोटल सिक्स, तो one by six times of total flux Q by epsilon naught into ten की पावर माइनस सिक्स। और इलेक्ट्रिक फ्लक्स की यूनिट क्या होती है वैसे, अगर आपको यूनिट लिखनी हो तो याद करो इलेक्ट्रिक फ्लक्स का फॉर्मूला क्या बताया था, बेसिक फॉर्मूला था ई डॉट ए या ई ए कॉस थीटा। तो इलेक्ट्रिक फील्ड की यूनिट होती है न्यूटन पर कुलाम, एरिया की होती है मीटर स्क्वायर, कॉस थीटा की कोई यूनिट नहीं होती, यूनिट लेस होता है। तो ऐसा यूनिट क्या होगी इलेक्ट्रिक फ्लक्स की बताओ, न्यूटन मीटर स्क्वायर पर कुलाम होगी। ये लो जी, ये गॉसेस लॉ वाला टॉपिक है ना, इस पर डबल स्टार लगा लेना, बहुत इंपॉर्टेंट है, इस पर मतलब पक्का एग्जाम में क्वेश्चन आता ही है गॉसेस लॉ पे, ये अच्छे से याद होना ही होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the electric field components in figure are E X equals to alpha x power one by two, E Y E Z equal to zero, in which alpha equals to eight hundred newton per coulomb metre power one by two. Consider the cube as shown in figure and calculate. अब इस क्यूब के लिए आपको कैलकुलेशन करके बतानी है। पहली चीज क्या कैलकुलेट करनी है, total flux through the cube, इस क्यूब से टोटल इलेक्ट्रिक फ्लक्स कितना पास होगा। दूसरी चीज charge within the cube, assume that A equal to zero point one. A क्या दे रखा है, इस क्यूब की साइड दे रखी है, तो ए को जीरो पॉइंट वन लेना है और आपको एक तो टोटल फ्लक्स बताना है और एक क्यूब के अंदर चार्ज कितना है वो बताना है। सबसे पहले तो इस पहली लाइन पे आते हैं, ये क्या दे रखा है इसने, the electric field components in figure are E X equal to this, E Y E Z equal to zero. मतलब इस जगह पे जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो वाई और जेड डायरेक्शन में तो क्या है, जीरो है, वाई और जेड डायरेक्शन में जीरो है, और सिर्फ कौन सी डायरेक्शन में है, एक्स एक्सिस के अलोंग है, और एक्स एक्सिस के अलोंग भी कितना है, alpha x power one by two. X का मतलब है ओरिजिन से पॉइंट की डिस्टेंस जहां पे हम इलेक्ट्रिक फील्ड को कैलकुलेट करेंगे, और जैसे जैसे एक्स बदलेगा क्या इस इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू बदलती जाएगी, बदलेगी, क्योंकि एक्स यहाँ पे वेरिएबल है। इसका मतलब यहाँ पे जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो कांस्टेंट नहीं है। वो कैसे इलेक्ट्रिक फील्ड है? वो एक वेरिएबल इलेक्ट्रिक फील्ड है। कौन सी डायरेक्शन में इलेक्ट्रिक फील्ड इसने बताया है? तो सिर्फ एक्स डायरेक्शन में होगा। तो ये जो एक्स डायरेक्शन है, इस डायरेक्शन में मैं एक इलेक्ट्रिक फील्ड कंसिडर कर लेता हूँ, है ना। एक इलेक्ट्रिक फील्ड है जो कौन सी डायरेक्शन में है? सिर्फ एक्स डायरेक्शन में है, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा वो अलग होगा, इस पॉइंट पे जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा वो अलग होगा। क्यों? क्योंकि ये वाला जो पॉइंट है ये ओरिजिन से कितना दूर है? ए डिस्टेंस पे होगा। तो यहाँ पे जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो अलग होगा, और ये वाला जो पॉइंट है ये ओरिजिन से कितना डिस्टेंस पे हो गया? टू ए डिस्टेंस पे हो गया, है ना। ए डिस्टेंस पे ये क्यूब रखा हुआ है सेंटर से, है ना, ओरिजिन से। तो ओरिजिन से ए डिस्टेंस पे क्यूब है और क्यूब की साइड्स भी क्या है? ए के बराबर है। तो पहला वाला जो फेस है वो तो ए डिस्टेंस पे होगा और दूसरे वाला ये जो फेस है ये होगा टू ए डिस्टेंस के ऊपर। आया समझ में? तो एक चीज़ तो ये समझ में आए कि यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड अलग होगा, यहाँ पे अलग होगा। चलो बता देता हूँ कितना होगा। तो ये जो लेफ्ट सरफेस है, ये वाली जो सरफेस है क्यूब की, यहाँ पे जो इलेक्ट्रिक फील्ड है उसको मैं ई एल बोल देता हूँ। क्या बोल देता हूँ? ई एल। एल मतलब लेफ्ट सरफेस से पास होने वाला इलेक्ट्रिक फील्ड कितना होगा? ई एल होगा। तो लेफ्ट सरफेस के लिए एक्स की वैल्यू कितनी पुट करनी है? वो जो रिलेशन दे रखा है वहाँ पे E equal to alpha x पर वन बाई टू है ना। तो ये वाले जो सरफेस है इसके लिए एक्स की वैल्यू ए है, यानी ये होगा अल्फा, एक्स की वैल्यू क्या पुट करनी है? ए। आया समझ में? इसी तरीके से बताओ कि ये जो राइट वाली सरफेस है इससे जो इलेक्ट्रिक फील्ड पा-, पास होगा उसको मैं ई आर लिख देता हूँ। तो ये जो ई आर है ये कितना होगा? तो ई आर मतलब राइट सरफेस से पास होने वाला electric flux. Right surface origin से कितना दूर है? ए प्लस ए यानी टू ए। तो क्या लिखना पड़ेगा? Alpha two A power one by two, ये लिखना पड़ेगा। आया समझ में? सिंपल है एकदम। अच्छा, अब बाकी की सरफेस के लिए भी देखते हैं कि कितना इलेक्ट्रिक फील्ड पास होगा उनसे। ये जो टॉप सरफेस है और बॉटम सरफेस है, ये इलेक्ट्रिक फील्ड इन दोनों सरफेस के पैरेलल होगा। एक क्यूब यहाँ पे एज्यूम कर लो, एक क्यूब रखा हुआ है, इधर से इलेक्ट्रिक फील्ड आएगा तो ऊपर वाली सरफेस के तो पैरेलल चला जाएगा। तो ऊपर वाली सरफेस से आर पार पास हो रहा है कि इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं पास हो रहा है। और इसी तरीके से जो नीचे वाली सरफेस है, क्या उससे भी आर पार इलेक्ट्रिक फील्ड पास हो पा रहा है? नहीं। इसका मतलब टॉप सरफेस और बॉटम सरफेस से इलेक्ट्रिक फील्ड पास होगा क्या? नहीं पास हो पाएगा, क्योंकि उसके पैरेलल जा रहा होगा। ये तो मैंने एक लाइन दिखाई है यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड की, अगर मैं यहाँ पे भी एक लाइन ड्रॉ करूंगा तो वो देखो ऊपर वाली सरफेस और यहाँ पे भी एक लाइन ड्रॉ करूंगा इलेक्ट्रिक फील्ड को दिखाने के लिए, तो जो लोअर सरफेस है इन दोनों के पैरेलल वो लाइंस जा रही होंगी, इनको क्रॉस करके नहीं जाएंगी। तो अगर इलेक्ट्रिक फील्ड किसी भी एरिया को क्रॉस नहीं कर रहा है, आर पार उसको क्रॉस नहीं कर पाएगा, तो फिर इलेक्ट्रिक फ्लक्स क्या माना जाएगा? जीरो माना जाएगा। तो ऊपर वाली सरफेस और नीचे वाली सरफेस से क्या कोई इलेक्ट्रिक फ्लक्स पास होगा? नहीं पास होगा। फिर हम बात करते हैं सामने वाली सरफेस और पीछे वाली सरफेस की। जो सामने वाली सरफेस है, क्या इससे कुछ इलेक्ट्रिक फ्लक्स पास होगा?
नहीं जी, सामने वाली सरफेस से भी इलेक्ट्रिक फ्लक्स पास नहीं होगा। रीजन, क्योंकि जो क्यूब हमने रखा हुआ है उस क्यूब का सामने वाला जो फेस होगा उसके भी इलेक्ट्रिक field पैरेलल पास हो रहा होगा, आर पार क्रॉस करना चाहिए। और इसी तरीके से पीछे वाली सरफेस के भी पैरेलल इलेक्ट्रिक field पास होगा, उससे भी इलेक्ट्रिक field पास नहीं हो पाएगा। तो हमको एक बात समझ में आ गई कि जो टॉप सरफेस है, बॉटम सरफेस है, फ्रंट और बैक, ये मतलब चारों सरफेस है, इनसे कोई इलेक्ट्रिक field पास नहीं होगा। और इलेक्ट्रिक field नहीं पास होगा तो इलेक्ट्रिक फ्लक्स भी पास नहीं होगा। तो इलेक्ट्रिक फ्लक्स सिर्फ कौन सी दो सरफेस से पास होगा, एक तो लेफ्ट वाली सरफेस और एक ये राइट वाली सरफेस। तो इसी पे फोकस करते हैं हम, है ना। एक तो इस सरफेस से इलेक्ट्रिक field पास हो रहा है, एक इस वाली सरफेस से इलेक्ट्रिक field पास हो रहा है, तो इन दोनों पे फोकस करो अब, ठीक है। अच्छा, एरिया वेक्टर की डायरेक्शन भी साथ में दिखा देते हैं ताकि इलेक्ट्रिक फ्लक्स कैलकुलेट करना ईजी हो जाए। सबसे पहले ये बताओ कि ये जो लेफ्ट सरफेस है इसके लिए एरिया वेक्टर किधर लेना है? सरफेस के परपेंडिकुलर बाहर आउटवर्ड, यानी कि बाहर की तरफ ऐसे, यानी कि इस लेफ्ट वाली सरफेस के लिए जो एरिया वेक्टर होगा उसकी डायरेक्शन इधर होगी। ए मतलब है इस सरफेस का एरिया, और ये जो क्यूब है इसके किसी एक फेस का एरिया आप सिंपली लिख सकते हो। जो ए का मैग्नीट्यूड है वो किसके बराबर होगा, तो इस क्यूब की साइड क्या है, स्मॉल ए है, तो एरिया होगा ए स्क्वायर के बराबर, ठीक है। अच्छा, ये वाली जो सरफेस है कौन सी, राइट साइड वाली, जो राइट साइड वाली सरफेस है इसके लिए एरिया वेक्टर की डायरेक्शन क्या होगी, प्लेन के परपेंडिकुलर आउटवर्ड इधर होगी। और आप देख सकते हो कि जो लेफ्ट सरफेस वाला एरिया वेक्टर है वो इधर है और इलेक्ट्रिक field इधर जा रहा है, तो दोनों के बीच का एंगल कितना बनेगा, ये वाला एंगल कितना लेना है, 180 डिग्री। और जो राइट साइड, साइड वाला जो एरिया वेक्टर है, राइट साइड वाली सरफेस के लिए जो एरिया वेक्टर है और जो इलेक्ट्रिक field है वो देखो एक ही डायरेक्शन में आ रहे हैं, तो इसके लिए थीटा क्या लेना है, 0 डिग्री लेना है। समझ में आया? क्यूब से जो इलेक्ट्रिक फ्लक्स पास हो रहा है वो सिर्फ दो सरफेस से पास हो रहा है, एक तो इधर वाली सरफेस से, एक इधर वाली सरफेस से। इस वाली सरफेस के लिए एरिया वेक्टर इधर, इलेक्ट्रिक field इधर, एंगल कितना बना दोनों के बीच में 180 डिग्री। और जो राइट साइड वाली सरफेस है उसके लिए एरिया वेक्टर और इलेक्ट्रिक field सेम डायरेक्शन में है, इसलिए थीटा कितना हुआ 0 डिग्री। ये बात समझ में आ गई, ठीक है जी। अब हमको ये फाइंड करना है कि इन दोनों सरफेस से, राइट और लेफ्ट सरफेस से टोटल कितना इलेक्ट्रिक फ्लक्स पास होगा। भाई चार सरफेस से तो पास हो ही नहीं रहा है, इन दो से पास होगा, और दो से कितना पास होगा वो हम कैलकुलेट करके देख लेते हैं। तो सबसे पहले इधर वाली सरफेस की बात करते हैं, तो फ-, जो टोटल इलेक्ट्रिक फ्लक्स है वो बराबर होना चाहिए लेफ्ट साइड वाली सरफेस से पास होने वाला electric flux plus right surface से पास होने वाला इलेक्ट्रिक फ्लक्स। जो लेफ्ट सरफेस है इससे पास होने वाले इलेक्ट्रिक फ्लक्स को हम लिख सकते हैं E L dot A. E L dot A का मतलब है लेफ्ट सरफेस से पास होने वाले इलेक्ट्रिक field और उसका डॉट प्रोडक्ट किसके साथ करना है, इधर वाले एरिया से। राइट सरफेस के लिए क्या लिखोगे, E R डॉट ए लिख दोगे। फिर इस डॉट प्रोडक्ट को हटाओ, थीटा तो हमने ऑलरेडी कैलकुलेट कर रखा है। ई एल की वैल्यू लिख देता हूँ पहले। ई एल कितना, alpha A power one by two, और ये ए मतलब एरिया, एरिया कितना है यहाँ पे, A square into cos theta. Left surface के लिए थीटा कितना, 180 डिग्री, ये लो जी थीटा 180 डिग्री प्लस, अब राइट सरफेस के लिए आ जाओ, राइट सरफेस के लिए इलेक्ट्रिक फील्ड है alpha two A power one by two into A square into cos zero degree. Right surface के लिए थीटा जीरो डिग्री लेना है। आया समझ में? अच्छा, यहाँ पे कुछ कॉमन आ रहा है क्या? देखो अल्फा ए की पावर यहाँ पे बनेगा ए स्क्वायर और ए पावर वन बाई टू, यानी कि two plus one by two यानी फाइव बाई टू, यानी मैं इसको alpha A power five by two लिख सकता हूँ। कॉस वन एट्टी डिग्री का मतलब माइनस वन, तो माइनस आ जाएगा ये, ठीक है। और प्लस करके ये इसको क्या लिखोगे, तो टू की पावर वन बाई टू को तो रूट टू लिख देता हूँ, अलग कर देता हूँ। फिर अल्फा और ए पावर वन बाई टू और ए पावर टू, ये वही ए की पावर फाइव बाई टू बन गया, ये देखो ए की पावर फाइव बाई टू और कॉस जीरो हो गया वन। क्या है अपने पास में कुछ कॉमन आ रहा है क्या दोनों में? हाँ जी, alpha A power five by two common, इधर तो रूट टू बचेगा, इधर माइनस वन बचेगा, तो ये आपका आंसर आ गया। और आपको देखो ये सारी वैल्यूज गिवन है। अल्फा कितना दे रखा है क्वेश्चन में, देखो 800 दे रखा है, 800। ए की वैल्यू कितनी दे रखी है, 0.1 दे रखी है, power five by two into root two minus one. ये आ गया अपना टोटल इलेक्ट्रिक फ्लक्स जो इस क्लोज सरफेस से पास होगा, ठीक है, आ गया आंसर। फिर दूसरी चीज़ इसने ये भी पूछी है कि बताओ कि ये जो क्लोज सरफेस हमने ली है इसके अंदर चार्ज कितना है। अभी तो हमने पहले कैलकुलेशन ही करी है, है ना। दूसरी चीज़ क्या पूछी इसने, charge within the cube, cube के अंदर टोटल चार्ज कितना है। तो जब आपके पास टोटल इलेक्ट्रिक फ्लक्स आ चुका है, जब आप इस कैलकुलेशन को करके टोटल इलेक्ट्रिक फ्लक्स फाइंड कर लोगे जो कि इस क्लोज सरफेस से पास होगा, तो इसके अंदर चार्ज कितना होगा वो भी आप इजीली बता सकते हो। कैसे? देखो हमको पता है कि टोटल इलेक्ट्रिक फ्लक्स जो किसी भी क्लोज सरफेस से पास होता है वो बराबर होता है Q in upon epsilon naught. Q in मतलब charge within the close surface. तो क्यू इन इक्वल्स टू क्या लिख सकते हो, क्यू इन इक्वल्स टू क्या लिख सकते हो, फाई इंटू एप्सिलॉन नॉट। अब फाई की वैल्यू तो हम ऑलरेडी यहाँ से कैलकुलेट कर लेंगे, वो पुट कर देंगे। एप्सिलॉन नॉट की वैल्यू हमको याद होती है, कितनी होती है ये, eight point eight five into ten raise to power minus twelve. तो ये वैल्यूज पुट करके क्या हम charge within the close surface find कर सकते हैं, बोलो फाइंड कर सकते हैं। तो ये आपका सेकेंड आंसर हो जाएगा। आया समझ में?